साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग बात करेंगे कि अभी हाल ही में जो है टीएमसी की सांसद महुआ मोइत्रा को जो है संसद से निलंबित कर दिया गया, अर्थात उनकी सदस्यता जो है खत्म कर दी गई है। तो यह जो पूरा मामला था, इसमें हुआ क्या कि लोकसभा ने पैसे लेकर सवाल पूछने के मामले पर, मामले में जो आचार समिति थी, Ethics Committee थी, उसकी रिपोर्ट के आधार पर इनकी सदस्यता जो है वो खत्म की है। तो हम यहाँ पर इस वीडियो में जो भी परीक्षा के दृष्टिकोण से इसके संबंध में महत्वपूर्ण बिंदु है, जैसे कि Ethics Committee क्या है, किस प्रकार से रिकमेंडेशन करती है या किसी सदस्य की, सांसद सदस्य की सदस्यता किस प्रकार से जाती है, तो इन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे, जो कि आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हमने ये जो कंटेंट लिया है, ये विजन आईएएस जो कोचिंग संस्था है, इनके द्वारा जो डेली करंट अफेयर प्रोवाइड किया जाता है, उसी में से इस कंटेंट को लिया गया है। तो देखिए, लोकसभा की आचार समिति ने एक सांसद को अनैतिक आचरण और सदन की अवमानना का दोषी पाया था। इस आधार पर समिति ने उस सांसद को सदन से निष्कासित करने की सिफारिश की थी। आचार समिति के माध्यम से सांसद को निष्कासित करने की जो प्रक्रिया क्या होती है उसको थोड़ा देखें। सबसे पहले क्या होता है, शिकायत दर्ज की जाती है। शिकायत कौन दर्ज करता है? देखिए, सदन के सदस्य किसी सदस्य, सदन के सदस्य जो हैं वो किसी अन्य सदस्य या सदस्यों के कथित कदाचार के साक्ष्य के साथ उसके या उनके खिलाफ शिकायत दर्ज कर सकते हैं। मतलब एक सदस्य के खिलाफ या कई सदस्यों के खिलाफ जो है शिकायत दर्ज हो सकती है। दूसरा, बाहरी लोग भी जो है सदन के किसी सदस्य के माध्यम से किसी सदस्य या सदस्यों के कथित कदाचार के साक्ष्य के साथ उनके या उसके या उनके खिलाफ शिकायत दर्ज कर सकते हैं। मतलब कोई बाहरी व्यक्ति भी कर सकता है, परंतु डायरेक्ट नहीं करेगा, वो संसद के किसी सदस्य के माध्यम से ही ऐसी शिकायत दर्ज कराएगा। लोकसभा अध्यक्ष भी किसी सांसद के खिलाफ शिकायत को समिति के पास भेज सकता है। तो ये तीन तरीके से जो है शिकायत दर्ज की जाती है। अब क्या होता है दूसरा स्टेप, समिति द्वारा मूल्यांकन किया जाता है। समिति किसी शिकायत की गहन जांच करने से पहले प्रथम दृष्टया जांच करती है। वह शिकायत का मूल्यांकन करने के बाद सिफारिशें करती है। रिपोर्ट और निर्णय की बात करें, तीसरा जो स्टेप होता है फिर रिपोर्ट और निर्णय आता है। लोकसभा की आचार समिति अपनी रिपोर्ट लोकसभा अध्यक्ष को प्रस्तुत करती है। इसके बाद क्योंकि यहाँ देखिए आचार समिति जो है लोकसभा की भी होती है और आपकी राज्यसभा की, तो यहाँ पे हम लोग लोकसभा वाले की बात कर रहे हैं, तो लोकसभा की आचार समिति अपनी रिपोर्ट लोकसभा अध्यक्ष को प्रस्तुत करती है। इसके बाद लोकसभा अध्यक्ष सदन से अनुमति मांगता है कि क्या रिपोर्ट पर विचार किया जाना चाहिए या नहीं। इसके बाद सारी प्रक्रिया आगे चलती है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा कि यह जो संसद का निर्णय होता है उसके बाद सदस्य के निष्कासन के मामले में सदन के निर्णय को न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है, ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो इसी मामले में अभी क्या हुआ कि महुआ मोइत्रा जी ने जो है इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा कि इसे सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी जा सकती है। अब बात करते हैं संविधान का जो अनुच्छेद 101 है, संविधान का अनुच्छेद 101 ये तीन आधार ऐसे प्रस्तुत करता है जिसके माध्यम से सदन में किसी सांसद का स्थान रिक्त किया जा सकता है, ठीक है। कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल 101। कौन से तीन आधार हैं? पहला, यदि सांसद स्वयं ही त्यागपत्र दे दे तो भी उसकी सदस्यता चली जाए, खत्म हो जाएगी। दूसरा, यदि उसे अयोग्य घोषित कर दिया जाए, जैसे कि यहाँ पर किया गया है। तीसरा, यदि वह सदन की अनुमति के बिना 60 दिनों तक सदन की कार्रवाइयों से लगातार अनुपस्थित रहता है तो भी उसकी सदस्यता समाप्त हो जाएगी। तो ये तीन तरीके से उसकी सदस्यता जा सकती है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं आचार समिति के बारे में। आचार समिति जो आपकी Ethics Committee है उसके बारे में। देखिए, ये लोकसभा और राज्यसभा दोनों में होती है, ठीक है। दोनों की अपनी अपनी Ethics Committee होती है। इसका गठन की बात करें तो लोकसभा के जो आचार समिति है इसका गठन वर्ष 2000 में हुआ था, जबकि राज्यसभा का इससे पहले, इसका पहली बार गठन राज, राज्यसभा में उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ था। तो राज्यसभा की जो आचार समिति है सबसे पहले गठित हुई थी उन्नीस सौ सत्तानवे में और लोकसभा में वर्ष 2000 में। इसके आगे देखें सदस्य संख्या की बात कर लेते हैं तो देखिए लोकसभा की आचार समिति में जो है, एक सेकंड, लोकसभा की आचार समिति में या Ethics Committee में पंद्रह सदस्य होते हैं और ये सभी के सभी लोकसभा के सदस्य होते हैं। और राज्यसभा की Ethics Committee में दस सदस्य होते हैं जो कि राज्यसभा से आते हैं। सदस्यों के कार्यकाल की बात करें तो देखिए सदस्यों का कार्यकाल जो है लोकसभा के लोकसभा की जो Ethics Committee होती है इसके सदस्यों का कार्यकाल अधिकतम एक वर्ष तक ये अपने पद पर बने रहते हैं, जबकि जो राज्यसभा की एथिक्स, Ethics Committee होती है उसमें सदस्य जो है नई समिति के गठन तक अपने पद पर बने रहते हैं। अब इसके अतिरिक्त किसके द्वारा ये सदस्य नामित होते हैं, तो देखिए लोकसभा के जो Ethics Committee होती है इसके सदस्य जो है लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा नामित होते हैं, ठीक है, लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा। जबकि राज्यसभा के जो Ethics Committee होती है उसके सदस्य जो होते हैं वो सभापति के द्वारा नामित होते हैं। तो राज्यसभा का जो सभापति होते हैं कौन होते हैं, वो आपके उपराष्ट्रपति होते हैं, तो इनके द्वारा जो है नामित होते हैं, ठीक है। तो इतनी चीजें आप यहाँ पे याद रखिएगा कि Ethics Committee क्या है, किस प्रकार से इसका गठन होता है, किस प्रकार से कार्य करती है, ठीक है, और कितने सदस्य होते हैं। तो ये आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।